हेलो दोस्तों, Cbse बोर्ड class 10 के बच्चों को लेकर मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आपके सामने लेके आ गया हूं। Term 2 को लेकर लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड जो है आपके सामने यहां पे sample paper लेके आ गया हूं, जो Cbse बोर्ड के Term 2 के एग्जामिनेशन को देखते हुए आपके एक लेटेस्ट पैटर्न पे होने वाला है। और साथ ही साथ ये आपको पूरी तरीके से हेल्प करने वाला है, आप किस तरीके से Term 2 की तैयारियां करेंगे, कैसे कैसे आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो सब कुछ जो है मैं आपको इस तरीके से इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Term 2 का एग्जाम जैसे कि आपको Cbse बोर्ड ने यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि Term 2 का भी वेटेज जो है आपके 40 नंबर के होने वाले हैं। ये 40 नंबर तब तक रहेगा जब तक आपके एग्जाम्स हो जाते हैं। अगर एग्जाम नहीं हो पाते हैं तो Term 2 के वेटेज को घटाया जाएगा, लेकिन हम उसके बारे में नहीं सोचेंगे। अगर Term 2 का एग्जाम नहीं हो पाता है तभी ऐसा कुछ होगा, लेकिन अगर एग्जाम होगा तो आपके 40 नंबर का ही जो है वेटेज आपके Term 2 का रहेगा। तो Cbse बोर्ड का Term 2 को लेकर जो है class 10 के बच्चों को लेकर मैथ का जो है लेटेस्ट sample paper होने वाला है। तो Cbse बोर्ड Term 2 का जो है पेपर किस तरीके से होने वाला है, Term 2 में किस किस टाइप के आपके सवाल होने वाले हैं, ये पूरा वीडियो जो है आप लोग आखिर तक देख लीजिए। और आपको किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है, कौन कौन सी चीज़ें पे आपको फोकस रखना है, सब कुछ जो है इस वीडियो में आपको वन बाई वन करके बताऊंगा। तो सबसे पहले Term 2 का एग्जाम, जैसे कि Cbse बोर्ड ने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है कि Term 2 का एग्जाम जो है आपके लिए एक सब्जेक्टिव एग्जाम होगा, जहां पर Cbse बोर्ड जो है आपके Term 2 के एग्जाम में शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन जो है आपको पूछने वाला है। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं जिसकी को आप लोग प्रैक्टिस करनी है आपके Term 2 के एग्जामिनेशन को लेकर, क्योंकि आप लोग के काफ़ी सारे सवाल थे, आप लोग के काफ़ी सारे कमेंट्स भी मैंने देखे थे कि सर Term 2 के एग्जाम्स में कितने कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ये सारे आप लोग बता दीजिए। तो Term 2 का पैटर्न कुछ इस तरीके से होने वाला है। एक एक नंबर के जो है स्टार्टिंग में आपके Term 2 का जो पेपर होगा, आपका मैथ का जो पेपर होगा, आपके अलग सब्जेक्ट्स को लेकर भी मैं आपको बना दूंगा। तो मैथ को लेकर आप लोग इस वीडियो में देख लीजिए। स्टार्टिंग में जो है आपके एक एक नंबर के जो है क्वेश्चन कुछ इस तरीके से होंगे, जहां पे आपको वन वर्ड में जो इसको आंसर देना होगा। तो काफी ट्रिकी क्वेश्चन जो है आपके एक एक नंबर में यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। और सेक्शन बी की बात करें तो यानी सेक्शन ए में आपका जो है एक एक नंबर के क्वेश्चन होंगे, जिसमें असर्शन एंड रीजन की भी आपको प्रैक्टिस करनी होगी। यहाँ पे आप लोग टाइप 2 भी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे टाइप 3 की बात करें तो टाइप 3 में आप लोग देख सकते हैं केस स्टडी की भी आप लोग को प्रैक्टिस करनी है। केस स्टडी के भी क्वेश्चन जो है आपके यहाँ पे पूछे गए हैं, जो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। केस स्टडी वाले जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपके मल्टीपल चॉइस टाइप में होंगे। जो Term 2 का जो है इस तरीके से आपका सिलेबस है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और साथ ही साथ एक कंप्लीटली पैटर्न भी Cbse बोर्ड आपको sample paper जो देगी वो Cbse बोर्ड ने जल्द ही उसे जारी करने को लेकर कहा है, तो वो आएगा तो और भी क्लियर हो जाएगा। तब तक के लिए आप लोग देख सकते हैं Term 2 का सिलेबस आपका किस तरीके से होने वाला है, Term 2 में आपके पेपर किस तरीके से पूछे जाएंगे और किस किस टाइप के क्वेश्चन से जो है आपका Term 2 में सामना होगा। तो आप लोग को पहले से ही जो है इसी टाइप के क्वेश्चन को तैयारी कर लीजिए। एक नंबर के क्वेश्चन के बाद जो आपका पार्ट बी होगा पेपर का, उसमें दो दो नंबर के जो है सवाल यहाँ पे होने वाले हैं, जिस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। टू टू नंबर के क्वेश्चन होने वाले हैं, सब्जेक्टिव सारे क्वेश्चन हैं, तो यहाँ पे आप लोग पूरी तरीके से देख लीजिए।
उसके बाद सेक्शन थ्री की बात बात करें तो सेक्शन फोर में जो है आपके तीन तीन नंबर के सवाल आने वाले हैं। आखिरी सेक्शन आपका होगा वो पाँच पाँच नंबर का सेक्शन होगा, यानी कि पाँच नंबर के एक क्वेश्चन होंगे आपके, ऑप्शनल होंगे। पाँच पाँच नंबर के आपके दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी पहला क्वेश्चन में आप लोग देख सकते हैं दो क्वेश्चन है जिसमें से आपको दो में से एक करना है। ऑप्शनल आपको ऊपर भी मिलेगी, लेकिन इस तरीके से आपको पाँच पाँच नंबर का जो है क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से जो है आपको Term 2 को लेकर जो है आपका पैटर्न होने वाला है। और साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम पर जुड़ जाइए ताकि मैं इसका पूरा जो है पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि आप वहाँ से अच्छी तरीके से देख लीजिए कि किस किस टाइप के आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, आप लोग रिक्वेस्ट पे पूरी कंप्लीटली जो है मैंने आपको Term 2 को लेकर जो है मैथ का जो है लेटेस्ट sample paper आपको प्रोवाइड कराया है, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का। वहां से जो है आप लोग ज्वाइन होकर साथ ही साथ जो है पूरी कंप्लीटली इस पीडीएफ को देख सकते हैं। तो अभी इस वीडियो में इतना ही प्यारे बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अभी इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद।